नमस्कार, D5 Channel Hindi देख रहे सभी दर्शकों का मैं vandana स्वागत करती हूँ। आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं Dr. harshinder kaur, जो कि साहित्य के क्षेत्र में जिन्होंने अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है। उनको आपने अक्सर टीवी पर देखा होगा, अखबार में उनको देखा होगा और उन्होंने कई किताबें भी लिखी हैं। आज वो यहाँ पर आई हैं, हमारे पास मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
नमस्ते। और आपके ज़रिए जितने भी देख रहे हैं, बच्चे, बूढ़े, बुज़ुर्ग, सभी, उन सभी को बहुत बहुत मेरी तरफ से नमस्ते और प्यार भरी आपको याद कि आप अपना टाइम निकाल के हमें इस प्रोग्राम में देख रहे हैं।
डॉक्टर साहब को wcc की तरफ से बुलाया गया है seminar के लिए। डॉक्टर साहब, wcc का फुल फॉर्म क्या है, पहले तो ये बताइए, और फिर आपको वहाँ पर क्यों बुलाया गया है?
जी, wcc है worldcouncilofchurches, जो geneva में यानी क्रिश्चियन रिलीजन के साथ जो हैं, उनके साथ वो जो world लेवल के ऊपर उनका जो भी वो कहते हैं या करते हैं तो वो सभी मानते हैं।
जी।
तो geneva में यानी स्विट्ज़रलैंड में जाके जो वहाँ से वो बात करेंगे तो वो दुनिया भर में पहुँचती है।
जी।
तो उनके लिए एक आज कुछ अलग इसलिए हुआ कि पहली बार उन्होंने गुरु नानक dev जी के साढ़े पाँच सौ साल का जो जन्म जन्म shatabdi चल रही है, उसी के आधार के ऊपर इस बार उन्होंने बात करनी चाहिए है कि जैसे उस समय औरत के ऊपर बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहे थे जब गुरु नानक dev जी का जन्म हुआ था, तो उन्होंने क्या ऐसी बात कर दी अलग दुनिया में कि जिससे औरत में कुछ तब्दीली उस समय दिखी।
जी। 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 जी।
तो वो चाह रहे हैं कि आज के दिन जब क्राइम अगेंस्ट women फिर दोबारा उसी हालत पे पहुंच गया, बल्कि कई जगह तो उससे पहले से भी ज़्यादा बदतर हालत में औरत को इस वक्त रखा गया है कि उसको बराबरी तो छोड़िए, जानवर से भी एक कदम नीचे रखा जा रहा है।
जी।
तो उनको <clears throat> जो आंकड़े उनके पास पहुँचे वो सारे देखते हुए उन्होंने सोचा कि इस बार, क्योंकि वो है भी दुनिया भर में इस वक्त मनाया जा रहा उनका जन्म shatabdi का साल, तो इसीलिए उन्होंने रखा कि इस बार वहाँ geneva में गुरु नानक dev जी की बानी के आधार पे, उनकी सोच के आधार के ऊपर कुछ दुनिया में ये पहुँचाया जाए कि क्या तब्दीली होनी चाहिए जिससे औरत का उद्धार हो सके, औरत को उसकी जो इज़्ज़त है वापस मिल सके।
जी। जी।
यानी एक तरीके से हम खींच के चाहे लाएं पर उसको बराबर तो कम से कम ले आए।
जी। डॉक्टर साहब, आप क्या महसूस करती हैं उस समय में और आज के समय में क्या फ़र्क है?
दरअसल मेरे को लगता है कि अगर हम जब देखते हैं उस समय के जो फिगर्स हैं, जो आज के आंकड़े हैं, अगर देखें सच जानिए लगता बहुत बुरा है, पर मेरे को लगता है कि कहीं ना कहीं शायद हम पहले से भी कुछ नीचे की तरफ जा रहे हैं।
जी।
जैसे उन समयों में औरत को बाहर निकलने की इजाज़त नहीं थी, उसको अधीन माना जाता था कि पहले पिता के अधीन है, फिर भाई के अधीन हो गई, फिर पति के अधीन, फिर बच्चे के अधीन, यानी उसको इस तरह की ज़िंदगी बितानी पड़ती थी।
जी। पति के। जी। जी।
उसमें आ, कुछ फ़र्क था कि शायद जितना जुल्म हो रहा था औरत पे वो इतना बाहर नहीं था निकल रहा, क्योंकि वो घर के अंदर ही किसी ना किसी के अधीन रह रही थी।
जी।
आज के दिन जैसे औरत आज़ाद हो रही है, निकल रही है बाहर काम करने के लिए, तो उसके ऊपर जितना जुल्म अब आज के दिन जो शायद कुछ मीडिया की वजह से होगा या कुछ वो औरत अपने आप को आज़ाद समझते हुए कुछ ना कुछ बोलने लगी है कि मेरे ख़िलाफ़ ये जुल्म हुआ, तो अगर वो सारा हम रिकॉर्ड इस वक्त देखते हैं तो लगता है कि शायद वो जुल्म कई गुना ज़्यादा हो चुका है।
जी। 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 डॉक्टर साहब, uno के आंकड़े क्या कहते हैं?
जी, मैं आपको अगर बताऊं तो सच में दिल हिल जाता है पढ़ने के साथ कि ये इस वर्ष के जो यूएन के आंकड़े हैं वो बताते हैं कि लगभग दुनिया भर की 35 फ़ीसद औरत है आज के दिन, 35 फ़ीसद आप समझ लीजिए एक तिहाई से ज़्यादा हो गई, जो आज भी सेक्सुअल वायलेंस का शिकार हो रही हैं।
जी। जी। जी।
और ये जो आंकड़े मैं पहले बता दूं जो सुन रहे हैं सभी के लिए कि ये आंकड़े वो हैं जो रिकॉर्ड हो चुके हैं, जो रिकॉर्ड नहीं हुए यानी जिनकी आवाज़ अभी नहीं बनी, कोई कोई नहीं बना, मीडिया तक नहीं पहुंचे, वो पुलिस में नहीं पहुंचे, कहीं भी उनका रिकॉर्ड नहीं हुआ, वो शायद इससे कहीं ज़्यादा होंगे।
जी। वो अलग है। जी।
तो जो यूएन की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग था, मैं वही रिपोर्ट बता रही हूँ कि उन्होंने कहा कि लगभग सत्तर फ़ीसद औरत इस वक्त जो सत्तर फ़ीसद औरतें हैं वो डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार हो रही हैं।
जी।
तो ये शायद सुनने में हमें लगे कि सिर्फ औरत पे जुल्म हो रहा है, पर इसका असर क्या होता है कि उन्होंने जो अगले आंकड़े बताए कि जो बच्चे इस ऐसे घरों में होते हैं जिनके सामने उनकी माँ को मारा जा रहा है, तो वो उनकी जो अभी दिमाग बन रहा होता है वो इस कदर बिगड़ जाता है कि जब वो बड़े होते हैं तो जो इन्होंने देखा यूएन वालों ने जो स्टडीज़ में, उसके हिसाब से ये सामने आया कि ये बच्चे बड़े होके या तो एक तरफ जैसे डिप्रेशन में चले गए, खुदकुशी कर ली उस तरफ, या दूसरी तरफ बहुत ज़्यादा गुस्से वाले हो गए, या उन्होंने जुर्म की तरफ उनका जो उन्होंने वो वाला रास्ता अपना लिया, या उसके अलावा उन्होंने खुद भी डोमेस्टिक वायलेंस काफ़ी ज़्यादा की।
जी। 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 जी।
यानी सौ के सौ फ़ीसद बच्चे जो इस तरह के घरों में थे, कोई भी पूरी तरह नॉर्मल नहीं रह सका।
जी।
इसीलिए ये ना सिर्फ एक घर की बात रही, बल्कि उस घर का जो बच्चा बाहर निकलता है, जो उसने वायलेंस करनी है, वो पूरे के पूरे समाज को गंदा करता है।
जी। जी।
इसके अलावा <clears throat> जो उन्होंने आंकड़े देखे 2017 में लगभग सतासी हज़ार औरतें मारी गई थी।
जी। जी।
इतनी बड़ी गिनती जो दुनिया भर में जो हुई क्राइम, उसमें से उन्होंने देखा कि उसमें से अट्ठावन प्रतिशत ऐसी थी जिनको उन्हीं के घर में से किसी ना किसी ने मारा था। किसी के बाप ने, किसी के भाई ने, पति ने, सास ने, ससुर ने, यानी घर के ही किसी बंदे ने उनका कत्ल किया।
जी। जी।
तो ये इसका मतलब ये हो गया कि अंदाज़न अगर वो गिने कि एक सौ सैंतीस औरतें दुनिया भर में हर रोज़ मारी जा रही हैं जो अपने ही किसी के हाथ से मर रही हैं।
जी।
इसके अलावा जो और बड़ा ख़तरनाक जो आंकड़े हैं वो ये कि दुनिया भर में बहुत सारी बच्चियां और औरतें जो जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग की वजह से, तस्करी की वजह से जो एक से दूसरी जगह भिजवाई जा रही हैं, उनमें से इकहत्तर फ़ीसद तो सिर्फ ये यानी वो बच्चियां हैं जिनको सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन के आधार पे ले जाया जा रहा है।
जी। जी।
यानी हर चार में से तीन बच्चियां जो इस वक्त उठाई जा रही हैं या भिजवाई जा रही हैं कहीं भी, वो सिर्फ इस देह व्यापार के लिए आधार पे ही जा रही हैं। यानी इतना बड़ा क्राइम अगेंस्ट women जो अभी अंडर कवर चल रहा था वो सामने आ चुका।
आ गया।
और इसके अलावा और जो आंकड़े हैं वो दिल दहलाने वाले हैं, जो उन्होंने कहा कि साढ़े छः सौ मिलियन आज के दिन की जो औरतें और बच्चियां ज़िंदा हैं,
जी।
उनमें से वो ये इतनी बड़ी गिनती साढ़े छः सौ मिलियन अट्ठारह साल की उम्र से पहले उनकी शादी कर दी गई।
जी।
तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इतनी बड़ी गिनती को ना तो पूरी उनकी स्कूल की पढ़ाई करने दी गई, ना उनको नौकरी करने के लिए भेजा गया, ना उनकी जो भी यानी अपॉर्चुनिटीज़ थी सारी की सारी बंद कर दी गई।
जी।
उनके लगातार बच्चे पैदा होने के कारण या किसी भी और बीमारी के कारण जल्दी मौत भी जिनकी बीच में हो गई वो निकाल दी गई हैं, इसमें से वो शामिल नहीं है।
जी।
पर उसके अलावा ये इनमें से बड़ी गिनती जो डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार भी हो रही हैं वो भी शामिल है। आप गिनती मैं दोबारा दोहराना चाह रही हूँ, जो सुन रहे हैं ज़रा सोच के देखिए, साढ़े छः सौ मिलियन औरतें दुनिया भर की ये जुल्म सह चुकी। और इसके अलावा आज के दिन जो सबसे बड़ी बात है कि ये नहीं कि हम इसमें कहीं भी रुके हैं, आज के दिन भी कुछ जगहों पे हर पाँच में से एक और कुछ कंट्रीज़ में हर दस दस में से एक आज भी 18 साल से पहले शादी उसकी करवा दी जाती है और ये सारा कुछ वो आज भी सह रही है। और इसके अलावा आप जो और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो शुरू किया गया है, औरत के हक़ में एक आवाज़ उठाई गई बड़ी यूएन की तरफ से, वो था जो आज की 200 मिलियन औरतें और बच्चियां जो आज ज़िंदा हैं और जिनकी जेनिटल म्यूटिलेशन यानी उनके अंदरूनी अंगों को काटा गया, ये सारी प्रॉब्लम उनकी जो हुई वो ख़ास तौर पे पाँच साल की उम्र से छोटी बच्चियों के साथ की गई, जो ये आज ज़िंदा हैं, सह रही हैं ये सभी कुछ। आवाज़ न जो निकाल सकी उन्होंने निकाली, पर इसमें याद रखिएगा बहुत बड़ी गिनती है जो आवाज़ नहीं निकाल सकी, वो घर में दबी पड़ी हैं, बंद हैं, जिनकी ज़बान कोई नहीं बन सका, जहां मीडिया नहीं पहुंच सका, कंप्लेंट कोई नहीं हुई, ज़रा वो सोचिए क्या सह रही होंगी। और इनके अलावा जो <clears throat> इस वक्त दुनिया भर के जो आंकड़े यूएन ने एक और निकाले हैं कि इस वक्त जो स्कूल में पढ़ रहे हैं बच्चे जो 11 से 15 साल की उम्र के हैं, उनमें से हर तीसरे में से एक, यानी हर एक बच्चा तीन में से जो लड़की है ख़ास तौर पे वो शिकार हो रही है इस स्कूल्स में, जहाँ यूनिवर्सिटीज़ में कोई जा रही है या कॉलेज में या स्कूल्स में, जो 11 से 15 साल की बच्चियां हैं वो सभी इस कदर अपने ही साथी बच्चों से, अध्यापकों से या रास्ते में आते जाते इस कदर उन पे जो कमेंट मारे जाते हैं, जो जेंडर बेस्ड वायलेंस हो रही है, उसके कारण बहुत बड़ी गिनती बच्चियों की जो स्कूल्स में नहीं आगे भेजी जा रही पढ़ने को, यूनिवर्सिटीज़ में नहीं भेजी जाती इस डर से कि इनकी इज़्ज़त पे कोई हमला ना हो जाए, वो अलग से आप सोच लीजिए कितनी बड़ी हर तीन में से एक आप समझ सकते हैं।
जी। जी।
इसके अलावा जो यूनिवर्सिटीज़ में पहुंच गई उनसे उनमें से भी तेईस फ़ीसद बच्चियों ने कहा कि उनके उनके साथ ये सेक्सुअल असॉल्ट या सेक्सुअल मिसकंडक्ट उसी यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में हुआ है, जो मानी है। और ये जो यूएसए का हुआ था 2015 का 27 यूनिवर्सिटीज़ का सर्वे, उसमें उन्होंने लगभग सैंतीस फ़ीसद बच्चियां थी जिन्होंने माना उनके साथ ये हुआ।
जी। जी।
अब ये तो मानी है, अगर इनमें सोच लीजिए जो नहीं अभी सामने आई वो कितनी बड़ी गिनती होगी।
नहीं। जी, कितनी जी, बिल्कुल।
इसके अलावा भी जो उन्होंने यूरोपियन यूनियन में एक और स्टडी की, उसमें भी उन्होंने देखा कि पंद्रह साल से छोटी बच्चियों के हर दस में से एक ने माना कि साइबर हरासमेंट उनके साथ इस कदर हुई कि उन्होंने कई बार ख़ुदकुशी करने बारे में भी सोच लिया।
अब ये सारी तो ये थी, इनके अलावा स्ट्रीट बेस्ड सेक्सुअल हरासमेंट कि आप बाहर निकलती हैं तो कितने आप क्या सुरक्षित महसूस करती हैं या नहीं, आप उसमें भी हैरान होंगे कि साठ फ़ीसद औरतों ने माना कि उनके साथ भद्दी छेड़छाड़ हुई।
जी।
आ, पर आप सोच सकती हैं कि अगर हर एक जन जो नहीं बोली, अगर उससे भी पूछ लिया जाए अलग जाके, तो मुझे को ख़तरा है कि ये गिनती नब्बे फ़ीसद से शायद ऊपर पहुंच जाएगी।
ज़्यादा हो जाए। जी।
पर जो अलग एक चीज़ वर्क प्लेस पे जो वॉयलेंस, सेक्सुअल हरासमेंट हुई या वॉयलेंस हुई, वो गिनती भी उनसठ फ़ीसद पहुंची हुई है, जो आप समझ सकते हैं कि किस कदर औरतें हर जगह पे ज़लील हो रही हैं, उनके साथ किसी ना किसी तरह किसी ना किसी जगह ना घर में सुरक्षित हैं, ना बाहर सुरक्षित हैं, ना स्कूल्स में, ना कॉलेजेस में, यानी कहीं भी नहीं हैं।
जी। ना बाहर। बिल्कुल।
पर हमें लगता है कि शायद जो parliment में पहुंच गई वो सुरक्षित होंगी।
जी।
पर ये आंकड़े <laughs> मेरा ख्याल है दिल दहला देने वाले हमारे लिए जो यूएन ने कहे हैं, जो उन्होंने स्टडी की कि पार्लियामेंटेरियन जो औरतें पहुंची, जहां हम सोचते हैं उनके पास कितनी सुरक्षा है, वो वहाँ कम से कम जो आप खुद कानून बनाने में शामिल हो सकती हैं, वो बाकी औरतों का कैसे सहारा भी बन सकती हैं।
जी।
पर उनके साथ क्या होता है आप वही देख लीजिए कि दुनिया भर की औरतें जो parliment में पहुंची, उनसे जो स्टडी के दौरान भरवाया गया, <clears throat> उनमें से बयासी फ़ीसद यानी 82 परसेंट ने ये माना कि उनके साथ न सिर्फ मानसिक वो तौर से पीड़ित हैं, जिस तरीके से लोग उनके पे कमेंट वो मार रहे हैं और उनको थ्रेट्स मिलती हैं, ह्यूमिलिएशन मिलती है, सेक्सुअल रिमार्क्स बुरे उनके साथ जो उनको सुनने पड़ते हैं, वो उनमें से चौतालीस फ़ीसद को इवन मौत की, उनको मारने की धमकी तक मिलती है, रेप की मिलती है, यानी बलात्कार का उनको भी सुनना पड़ता है।
जी। जी।
उसके अलावा उनको उठा लेने की अबडक्शन थ्रेट सारी मिली।
जी।
पर मैं बताना ये चाहती हूँ कि ये देने वाले आखिर कौन थे, पता है कौन थे?
हम ही लोगों में से एक।
नहीं, आप कमाल की बात ये है कि उनमें से ये जो सारी चीज़ें उन्हें सुननी पड़ी, वो पचहत्तर फ़ीसद से ज़्यादा उनके अपने कोलीग्स थे जो साथ बैठते हैं उनके वहीं parliment में।
जी। अपने प जी।
आप समझ सकते हैं कि हम किससे सुरक्षा की मांग कर रहे हैं कि हमारी ही पार्लियामेंटेरियन औरतें अगर वहाँ बैठी जो कानून बना रहे हैं, औरतों के हक की आवाज़ें उठा रहे हैं, उन्हीं से उनको ये सुनना पड़े, तो आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति मौजूदा है और कहाँ हमें काम करने की ज़रूरत है।
जी। जी। डॉक्टर साहब, आपको गुरु नानक देव जी के 550वें shatabdi पर आपको वहाँ बुलाया जा रहा है uno के अंदर, तो आपको नो डाउट बहुत ही अच्छा लग रहा होगा, लेकिन ये बताइए कि वहाँ जा कर के आप जब इस पे speech देंगी तो उस speech के अंदर आप और क्या शामिल करना चाहेंगी?
जी, मेरा अ, मकसद है वहाँ, क्योंकि ये आंकड़े तो हैं ही यूएन के, मेरे नहीं तो मेरे को उनको बताने की ज़रूरत नहीं।
जी।
और जो पुराने जिस जिन समयों में गुरु नानक देव जी थे वो भी मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ फिक्स टाइम पीरियड होता है। वो सभी को पता है कि सती प्रथा भी थी, ब्राइड बर्निंग जो आज भी हम दाज की खातर बहुत सारी औरतें जला देते हैं, उसके अलावा भी जो कोख में मारी जा रही हैं वो भी मेरा ख्याल है किसी से छिपी नहीं, और जब दो साल की बच्ची का हम बलात्कार करते हैं वो खबरें भी सभी ने पढ़ी हुई हैं।
जी। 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 जी।
मेरा मकसद वहाँ जाने का कुछ पॉजिटिव एनर्जी देने का है कि गुरु नानक देव जी ने उन समयों में अगर ये बिना किसी भी, भी भेदभाव के कि ये औरत किस धर्म से संबंधित है, किस जात से संबंधित है, कोई भी बात नहीं उन्होंने ली।
जी। जी।
उन्होंने कहा सभी एक ही भगवान के बच्चे हैं, किसी भी धर्म के जात पात के हों, अगर हमारे सभी के दो आँखें हैं, दो कान हैं, एक नाक है, एक ही जैसे हैं, जहाँ मर्जी हों, रंग से उन्होंने कहा कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हाँ हैं तो हम इंसान, दिल सभी के एक ही है और एक ही तरह धड़कता है, आ, तो क्यों ना सभी को एक ही समान गिना जाए,
जी। जी, बिल्कुल। जी। सबको बराबरी का दर्जा दिया जाए।
दी। और उस बराबरी का दर्जा देने में उन्होंने कमाल की जो बात कही वो ये कही कि जो मर्द समझता है मैं औरत से एक कदम ऊपर हूँ, तो भाई आपने जन्म तो उसी औरत की कोख से लिया है, तुम्हारे अंग उसी औरत के अंदर बने हैं, अगर वो ख़राब है तो आपके अंग भी ख़राब होने चाहिए।
जी। कोख से लिया, सही बात। सही। सही बात।
और वो औरत जिससे शादी करके आप और संबंध बनाते हो तो उस एक कड़ी को आप बुरा कैसे कह सकते हो।
जी।
और अगर राजे महाराजे जिनके आगे आप माथा टेकते हो वो भी उसी कोख से पैदा हुए हैं, तो वो कोख उससे ज़्यादा एक कदम ऊपर गिनी जानी चाहिए।
जी। जी।
यानी ये सोच न सिर्फ वहाँ तक सीमित थी, बल्कि औरत को उन्होंने कहा कि आप शारीरिक तौर पे भी उतने ही स्ट्रांग हो जितने मानसिक तौर पे।
जी।
सो जो आज औरतें हमारी बहुत सी बड़ी गिनती की बाहर निकली हैं, बहुत सारी ऊपर आप देख सकते हो, चाहे वो फ़ौज की बात हो या बिज़नेस की बात हो, स्पोर्ट्स की हो, हर जगह पे औरत पहुंची है।
जी।
पर प्रॉब्लम ये अगर हम देख रहे हैं इनमें से कि इतनी बड़ी गिनती में औरतों को ये सब सहना पड़ रहा है, अगर वो फिज़िकली स्ट्रांग हो जाएंगी, जैसे कि वो मानसिक तौर पे हैं क्योंकि वो निकली हैं, पर अगर फिज़िकली स्ट्रांग हो और समझें कि मैं किसी से कम नहीं हूँ, मैं सब कुछ कर सकती हूँ, और यही सोच अगर हम अपने आस-पास बैठे मर्द के दिमाग में, जो कि जिनमें हमारा ही पिता है, हमारा ही भाई है, हमारा ही बेटा है, उसके दिमाग में भी भर सकें कि हम आप ही के जैसे हैं, तो ज़रूर क्राइम अगेंस्ट वुमेन कम हो सकेगा।
जी। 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 सभी। जी। जी। डॉक्टर साहब ने हमें बताया कि ये जो सोच है कि हम स्ट्रांग हैं, यही सोच जो हमारी स्ट्रांग होने की है वो हमें आगे तक पहुंचानी है।
और डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप यहाँ आए।
जी, शुक्रिया।
डॉक्टर साहब एक चीज़ और है कि जैसा आपने कहा कि औरत को स्ट्रांग होना चाहिए, तो स्ट्रांग होने के साथ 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 में मर्द को भी ये समझना चाहिए कि औरत स्ट्रांग थी, है और हमेशा रहेगी।
बिल्कुल, और मैं मानती हूँ कि ये हर माँ की ड्यूटी है कि वो अपने बच्चे को उसी तरह उसका पालन पोषण करे जैसे वो अपनी बेटी की करती है कि अगर आ, मेरा बेटा घर से बाहर जाके किसी और की बेटी पे जुल्म ढा रहा है तो मैंने ही रोकना है अपने बेटे को, तुमने बाहर नहीं जाना। और अगर वो बहन के साथ इसी तरह ज़्यादती कर रहा है तो ये माँ का रोल है उस वक़्त, उसी वक़्त उसको रोकना, समझाना, ताकि उस बच्चे का दिमाग जो बढ़ रहा है वो उसी तरीके से ही जैसे बढ़ रहे, ताकि वो औरत के प्रति वो थोड़ा सा सुहृद हो। पर बात यह है कि उस घर का जो मर्द यानी उस बच्चे का बाप, उसको भी समझना चाहिए कि मैंने अगर डोमेस्टिक वायलेंस इस बच्चे के सामने की तो यही बच्चा बड़ा होके हो सकता है मेरे को लात मार के घर से बाहर कर दे, सो मैंने इस तरह का बच्चा नहीं बनाना। इसमें न सिर्फ मैंने अपना शीशा देखना है बल्कि समाज ने भी देखना है कि क्या मैंने समाज को दिया। सो ड्यूटी हमारी सबकी है, हम अपने घरों में देखें क्या हमने अपने बच्चों को वाकई वो तालीम दी जो हम खुद के लिए चाहते हैं। हमारी इज़्ज़त हो तो या ज़ाहिर है हर बंदा चाहता है उसकी इज़्ज़त हो, पर हर घर में अगर अच्छे बच्चे होंगे तो समाज हम सब के लिए बड़ा कमाल का बन जाएगा, यही स्वर्ग हो जाएगा।
जी डॉक्टर साहब आप यहाँ आई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपको साथ ही साथ आपको बधाई भी कि आप भारत को represent कर रही हैं uno जा कर के।
बहुत मेहरबानी।
अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।